दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel MCSA basti में। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि हम लोग इस समय प्रश्नों की श्रृंखला कर रहे हैं। कल हम लोगों ने ज्योग्राफी के प्रश्नों की श्रृंखला देखी थी। आज हम लोग इसी क्रम में पॉलिटिकल साइंस की जो न्यायपालिका के जो प्रश्नों को सॉल्व कर रहे थे, उसी में ही आज हम लोगों का ये चौथा वीडियो है जो न्यायपालिका से संबंधित है और संभवतः ये आखिरी वीडियो हम लोगों का है। और इसमें जो बचे हुए क्वेश्चन है वो हम लोग आज देखेंगे और उम्मीद है कि अगर आप चारों सीरीज कर लेंगे तो एक अच्छी स्थिति में आप पहुंच जाएंगे न्यायपालिका से संबंधित प्रश्नों को लेकर के। तो आइए दोस्तों, अपना समय बिल्कुल अपनी ऊर्जा को एक सही दिशा में लगाते हैं और प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और समझते हैं कुछ उसके अंदर की गूढ़ बातें। चलिए प्रश्न की तरफ आते हैं हम लोग। सेविक्स का आज का पहला प्रश्न है दोस्तों, आप लोगों के सामने आ चुका है। पढ़िए, बहुत बारीकी से पढ़िए और जवाब भी दीजिए अच्छी तरीके से। चलिए क्वेश्चन दे रहा है दोस्तों, निम्नलिखित परिस्थितियों में में से कौन से अधिकार परीक्षा रीट को जारी करने संबंधी आवश्यकताओं को पूरा नहीं करता है या पूरा नहीं करती है। ठीक है, इसमें से पूछ रहा है कि अधिकार परीक्षा जो रीट है को जारी करने संबंधी आवश्यकताओं को पूरा नहीं करती है, यानी कि कौन सी ऐसा स्टेटमेंट है जो अधिकार परीक्षा जो रीट आपकी है उसको जारी करने की आवश्यकता को पूरा नहीं कर सकते, यानी कि किस एक के माध्यम कोई एक होगा जिसके माध्यम से अधिकार परीक्षा रीट को जारी नहीं किया जा सकता है। कहने का मतलब ये है, यानी कि अधिकार परीक्षा रीट को जारी नहीं करने की और जो यानी कि ये अधिकार परीक्षा जो रीट जारी की जाती है दोस्तों, उसके लिए क्या-क्या आवश्यक होता है, तो इसमें बाकी कोई तीन आवश्यक होगा और कोई एक आवश्यक नहीं होगा, यही आपको जवाब देना है। प्रश्न समझ गए होंगे आप लोग। आइए अब देखते हैं प्रश्नों को और समझते हैं अधिकार परीक्षा क्या है। पहला कह रहा है कार्यालय सार्वजनिक होना चाहिए तथा इसे राज्य द्वारा गठित किया जाना चाहिए। तो जरा एक बात मैं आपको बता देना चाहूँगा, सार्वजनिक मतलब होता है सरकारी। सरकारी मैंने पिछले भी वीडियोस में चर्चा की है, जहां भी सार्वजनिक संपत्ति की बात करेगा यानी सरकारी संपत्ति हो जाता है, और कहीं पे भी सार्वजनिक शौच, सार्वजनिक कार्यालय की बात कह रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपको सरकारी कार्यालय की बात कर रहा है। ठीक है, बाकी जो सेक्टर होगा वो क्या होगा, प्राइवेट सेक्टर कहलाएगा। तो चलिए बात करते हैं, कार्यालय सार्वजनिक होना चाहिए तथा इसे राज्य द्वारा गठित किया जाना चाहिए, बिल्कुल ये ज़रूरी है, तभी ही अधिकार परीक्षा रीट को जारी किया जा सकती है। अधिकार परीक्षा रीट के दायरे में के लिए आवश्यक है, यानी कि सरकारी कार्यालय द्वारा ही अधिकार परीक्षा रीट को जारी किया जा सकता है। कुल मिला के बात कहने का सेंस ये है और बिल्कुल ये सही बात कह रहे हैं, तो स्टेटमेंट ये है। बाकी दोस्त जो चाहते हैं कि प्रश्न हम करें तो आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, प्रश्न आपके सामने है, आप जवाब दे लीजिए इसमें, फिर हमारी डिटेल को आप सुनिए।
दूसरा क्या कह रहा है दोस्तों, और ये बात जान लीजिए कि प्राइवेट संस्थाएं जो हैं ना, निजी कार्यालय जिन्हें कहा जाता है, वो जारी नहीं कर सकते अधिकार परीक्षा। तो पहले इसमें कहा है सार्वजनिक कार्यालय होना चाहिए, ये आवश्यक है, यानी ये सही है, मानक को पूरा कर रहा है। हमें बताना है कौन सा नहीं पूरा कर रहा, आवश्यकता को कौन नहीं पूरा कर रहा है। दूसरा है कार्यालय को विशेष इकाई होना चाहिए, कार्यालय को विशेष इकाई होना चाहिए। जी हाँ, कार्यालय को एक विशेष इकाई होना चाहिए, यह आवश्यक है, बिल्कुल आवश्यक है। नेक्स्ट है, निजी के संदर्भ में संविधान या कानून का उल्लंघन हुआ हो, सॉरी नियुक्ति के संबंध संदर्भ में संविधान या कानून का उल्लंघन हुआ हो, तो बिल्कुल ये सही है। नियुक्ति के मामले में कुछ उल्लंघन हुआ हो, जो संविधान का उल्लंघन हुआ हो या एक कानून का उल्लंघन हो, किसी एक कानून का, तो कानून मतलब संविधान ही हो जाएगा, तो उल्लंघन हुआ हो तो बिल्कुल तभी भी अधिकार परीक्षा जारी कर जी, दी जा सकती है। और अधिकार परीक्षा मतलब होता है दोस्तों, अब चलिए मैं यही बात कर लेता हूँ आपसे कि किसके अधिकार से, अधिकार परीक्षा का मतलब होता है किसके अधिकार से, अधिकार से, जैसे आपने कोई कार्रवाई किसी कर्मचारी के खिलाफ कर दी और आपके वो दायरे के अंतर्गत नहीं आता है, तो किसके आदेश से, है ना, किसके, किस अधिकार से, किस अधिकार से आपने ये कार्य कर दिया है, तो वही जो न्यायालय ये पूछता है किसके अधिकार से कर दिया है, वही अधिकार परीक्षा कहलाता है। ठीक है, तो यही बातें अभी आप तक देख रहे थे कि जो है अधिकार परीक्षा किस कंडीशन में जारी की, की जा सकती है। ठीक है, और चौथा आप कह रहा है दोस्तों, इसकी मांग केवल पीड़ित व्यक्तियों द्वारा की गई हो। तो देखो ऐसा है कि जो कुल पांच रीट होती हैं, ठीक है, पांच रीटों में से ये जो पांचवी रीट एक तरह से कहिए, इसी को मान लीजिए अधिकार परीक्षा। अधिकार परीक्षा रीट के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि पीड़ित व्यक्ति द्वारा ही मांगा जाए, यह कोई भी व्यक्ति जो है, जानते हैं, कोई पीड़ित व्यक्ति के अतिरिक्त भी कोई व्यक्ति, इच्छुक व्यक्ति हो, वह इस चीज़ को मांग सकता है, जान सकता है। ठीक है, बाकी शेष जो रीट हैं उसके लिए पीड़ित व्यक्ति का होना आवश्यक है। ठीक है, बाकी को पीड़ित व्यक्ति ही मांग सकते हैं। अधिकार परीक्षा को कोई भी, है ना, चार रीटों के अतिरिक्त, चार रीटें जो हैं व्यक्ति के द्वारा इंडिविजुअल मांगी जाएंगी, और इसके अलावा जो बाकी शेष रीटें आपकी, ये जो अधिकार परीक्षा है, ये जो आपका है वो ज़रूरी नहीं है कि पीड़ित व्यक्ति हो, कोई भी व्यक्ति इसके लिए मांग सकता है। तो ये बात थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं, आगे डिटेल भी हम लोग देखेंगे और भी चीज़ों के बारे में। चलिए अब क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मूल संरचना का सिद्धांत केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद में प्रतिपादित किया गया था। तो बताइए क्या है सही है? मूल संरचना यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, संविधान का मूल ढांचा कह रहा है दोस्तों। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी, संविधान का जो मूल ढांचा है वो आपको बताना होगा क्या ये सही है। इसके बारे में भी आपको थोड़ा मैं अपडेट कर देना चाहूँगा कि 24 अप्रैल, अप्रैल 1973 को जो है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य मामले में उद्देशिका जो है ना, उद्देशिका में जो है उसका संविधान का अंग है कि नहीं है, इसके बारे में निर्णय दिया गया था। और एक तरह से एक बेसिक स्ट्रक्चर की जो परिकल्पना की गई थी वो इसी वाद में की गई थी। और ये वाद का जो निर्णय आया था आपका वो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रतिपादित किया गया था। चलिए इतनी बात तो हो गई आपकी। कौन सा कथन क्या कह रहा है सही है, तो पूछा सही है ना, पूछा कौन सा कथन सही है, तो बेटा यही सही हो गया, बिल्कुल आपका स्टेटमेंट यहीं पे था, तो ये तो खत्म हो गया सवाल यहीं पे। बाकी देख लीजिए त्रुटि क्या थी, प्रस्तावना भारत के संविधान का भाग नहीं है, नहीं भाई भाग है, ठीक है भाग है, ये गलत हो गया इस नाते, भाग है अगर होता, ये नहीं नहीं होता तो करेक्ट हो जाता। फिर दूसरा कह रहा है अगला, संसद द्वारा मौलिक अधिकारों को संशोधित नहीं की, किया जा सकता है, नहीं भाई संसद द्वारा मौलिक अधिकारों को चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, चौबीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, ये आप ध्यान रखिएगा, चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है वैधता को भी बरकरार रखा गया है, ठीक है। और इसमें कहा गया है कि संसद को किसी भी मौलिक अधिकार को कम करने या हटाने का अधिकार संसद को दिया गया है, बशर्ते कि मूल संरचना में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। संसद संविधान की मूल संरचना के किसी ऐसे मौलिक अधिकार को न तो कम कर सकती है और न ही हटा सकती है जो संविधान की मूल संरचना यानी बेसिक स्ट्रक्चर को का एक अंग हो, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका आपको समझ में आ गया होगा कि संसद मौलिक अधिकारों में परिवर्तन कर सकती है, लेकिन कहाँ तक कर सकती है, जब तक कि बेसिक स्ट्रक्चर ना इफेक्टिव हो, प्रभावित ना हो। बिना बेसिक स्ट्रक्चर को बदले यानी मूल ढांचे को बिना परिवर्तित किए संविधान के सरकार पूरी तरह से यानी संसद पूरी तरह से संशोधन कर सकती है। और चौथा क्या कह रहा है, संसद को संविधान के मूल ढांचे में परिवर्तन का अधिकार है, नहीं भाई बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट आपके सही क्या होंगे वो मैंने बता दिया, ये सब गलत दिए हैं, पहला सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संसद सदस्य और राज्य विधानमंडल के सदस्यों के निर्वाचन संबंधी विवाद Uchch nyayalay के कौन से क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं? तो जान लीजिए कि संविधान के जो बेसिक स्ट्रक्चर सॉरी जो प्रारंभिक क्षेत्र क्षेत्राधिकार है उसके अंतर्गत क्या क्या आता है, तो कुछ मामले आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो ये बात जान लीजिए कि पहले इसी के जवाब ले लेते हैं, फिर इसके बाद मैं डिटेल बता रहा हूँ आपको। कह रहा है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीली क्षेत्राधिकार, सलाहकार क्षेत्राधिकार, न्यायाधीश क्षेत्राधिकार। तो बात जान लीजिए दोस्तों, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। और प्रारंभिक आधिकारिकता के अंतर्गत आता क्या क्या चीज़ें हैं अब वो जान लीजिए। नागरिकों के मूल अधिकारों के प्रवर्तन से जुड़े मामले जितने भी होंगे, मूल अधिकारों से जुड़े हुए, किससे? मूल अधिकारों से जुड़े मामले आते हैं, अधिकारों से जुड़े मामले इसके अंतर्गत आ जाते हैं, प्रारंभिक अधिकारिता के अंतर्गत आएंगे। इसके अलावा क्या आ जा सकता है आपका, अधीनस्थ न्यायालय में यदि विधि का सर्वान प्रश्न निहित नहीं है, सर्वान प्रश्न निहित है, सॉरी निहित है, तो उस प्रश्न की व्याख्या Uchch nyayalay करता है। ठीक है, यानी कि संविधान का अधीनस्थ न्यायालय में यदि विधि का सारवान प्रश्न है, विधि का सारवान प्रश्न निहित है, तो उस प्रश्न की व्याख्या Uchch nyayalay यानी High Court ही कर सकता है। ठीक है, यह भी प्रारंभिक अधिकारिता क्षेत्र के अंतर्गत आता है। किसके? High Court के, है ना, High Court के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। और राजस्व से जुड़े किसी भी मामले में क्या होता है, अधिकार उसी के अंतर्गत आता है। ठीक है, अपीलीय, सॉरी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत ही है। और इसके अलावा चार जो High Court हैं आपके, कौन कौन से हैं? कलकत्ता है, Calcutta, Calcutta high court, Bombay high court, Madras high court और दिल्ली, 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 दिल्ली High Court के पास उच्च राशि के सिविल मामलों के संदर्भ में भी मूल अधिकारिता है। ध्यान समझ रहे लीजिएगा के, के पास उच्च राशि के सिविल मामलों के संदर्भ में भी मूल अधिकारिता है। इन जो मेट्रोपॉलिटन सिटी के जो न्यायालय हैं, हाई कोर्ट्स हैं, ये देखिए महा मेट्रो सिटीज है ना, महानगर हैं ये सब, तो कोलकाता, मुंबई, मद्रास और दिल्ली जो हैं, इनके पास इन हाई कोर्टों को क्या जो है पावर प्राप्त है, उच्च राशि के सिविल मामलों के संदर्भ में मूल अधिकारिता इनको प्राप्त है। ठीक है, और इसके अलावा अगर हम बात करें संसद सदस्यों तथा राज्य विधानमंडल के सदस्यों के निर्वाचन से जुड़े हुए जितने भी मामले होते हैं वो High Court के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर प्रश्न आपका था संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्यों के निर्वाचन यानी कि प्रारंभिक अधिकारिता क्षेत्र के अंतर्गत, ये आपका पांचवा बिंदु भी इसमें समाहित हो गया। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। न्यायालय में सम आवेदन, न्यायालय में समावेदन होना चाहिए दोस्तों, समावेदन है ये, थोड़ा त्रुटिपूर्ण हो गया, माफी चाहूंगा। समावेदन, समावेदन, आवेदन नहीं हुआ, समावेदन ऐसे रहेगा, समावेदन। ठीक है, समावेदन करने से, करने में, सॉरी, समावेदन करने में सुने जाने का अधिकार, समावेदन करने में इसका मतलब सुने जाने का अधिकार, ठीक है, सुने जाने का अधिकार नियम लोकस स्टैंडाई रूल जैसे कहा जाता है इंग्लिश में, को किस वाद के द्वारा उदार बनाया गया? तो पूछ रहा है इसमें कि किस वाद के द्वारा न्यायालय में समावेदन करने या सुने जाने का अधिकार को किस वाद के द्वारा उदार बनाया, यानी सुने जाने का अधिकार को किस वाद के तहत और उदार बनाया गया। पहले सख्त था, अब उदार हो गया है। तो उसमें बताइए किसके बारे में है। एस आर मुंबई बनाम भारत संघ के मामले में है, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत के मामले में है, तीसरा है एस पी गुप्ता बनाम भारत संघ के मामले में, और चौथा है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में।
जवाब आ चुका होगा दोस्तों, तो आप जान लीजिए कि एसपी गुप्ता बनाम भारत संघवाद में यह निर्णय दिया गया है। ठीक है, क्या? जिसमें सुने जाने का अधिकार जो है, जिसे लोकस स्टैंडाई रूल्स के नाम से जाना जाता है, इसे उदार बनाया गया। ये एसपी गुप्ता बनाम भारत संघवाद में होता क्या था दोस्तों, जो संविधान लागू हुआ था शुरुआती दौर में, तो शुरुआती के वर्षों में न्यायालय में यही निर्धारित किया गया था कि अनुच्छेद 32 जो है, न्यायालय के समक्ष वही व्यक्ति प्रार्थना कर सकता है जिसके मूल अधिकारों का हनन हुआ हो। क्या था पहले? अनुच्छेद 32 के तहत ये व्यवस्था दी गई थी, बत्तीस थर्टी टू के बहत के तहत यह व्यवस्था दी गई थी कि वही व्यक्ति न्यायालय के समक्ष वही व्यक्ति प्रार्थना कर सकता है जिसके मूल अधिकारों का हनन हुआ हो। ठीक है, हनन हुआ हो। इस परंपरा को सुनवाई का अधिकार के नाम से जाना जाता था। क्या नाम जाना जाता? सुनवाई, सुनने जाने का अधिकार, इसी को मतलब सुनवाई, सुनवाई, सुनवाई का अधिकार। ठीक है दोस्तों, क्या कहा जाता था? सुनवाई का अधिकार के नाम से जाना जाता था। और एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ मामले में इसे काफ़ी उदार बना दिया गया। ठीक है, वर्तमान समय में यह व्यवस्था हो गई है। एसपी गुप्ता बनाम जो है भारत संघवाद में जो बना दिया गया है, वर्तमान में यह व्यवस्था हो गई, कोई भी व्यक्ति या संस्था सामाजिक हित से जुड़े मामले में न्यायालय में उठने के लिए आहार्य है, एलिजिबल है, यानी कि वो मुद्दा उठा सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि अनुच्छेद 32 का प्रयोग वही पर्सनल व्यक्ति ही करे जिसके मूल अधिकारों का हनन हुआ है, ये कोई भी व्यक्ति कर सकता है। ठीक है, कोई भी व्यक्ति कर सकता है। ये एसपी गुप्ता बनाम भारत संघवाद से ही कंफर्म हो पाया। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उम्मीद है दोस्तों समझ गए होंगे मित्रों। प्रयास करता हूं दोस्तों कि आपको अच्छे से समझ में आए, आशा है कि आप लोगों को समझ में भी आ रहा होगा। आइए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के से संबंधित कौन सा कथन गलत है, यानी कि कोई स्टेटमेंट इसमें एक या दो या शायद और ज़्यादा गलत हो सकते हैं। ठीक है, कौन गलत हो सकते हैं तो इसमें आपको देखना है, कोई एक स्टेटमेंट यहाँ पर गलत होगा, बाकी सारे स्टेटमेंट करेक्ट होंगे क्योंकि यहाँ कूट में नहीं दिया हुआ है, तो इस नाते कोई एक ही गलत है आपका। चलिए आइए देखिए कौन सा गलत है, ढूंढ लेते हैं इसको। ठीक है, पहला क्या रहा है, उच्च न्यायालय की स्थापना सबसे पहले अठारह सौ बासठ ईस्वी में कोलकाता, मुंबई और मद्रास में की गई। तो कोई डाउट है क्या किसी को? कब की गई थी? अठारह सौ बासठ ईस्वी में की गई थी, बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। ठीक है, और मेरा प्रश्न आपके लिए है कि दिल्ली High Court की स्थापना कब की गई थी? चलिए बताइए दिल्ली High Court की स्थापना। अच्छा, इसमें तो दिया है भाई कोलकाता मद्रास दूसरे वाले ऑप्शन में दिया है। आप लोग बड़े लकी हैं भाई, मान गए, क्योंकि मेरा प्रश्न ही अगले वाले टॉपिक में था। <laughs> <laughs> चलिए दूसरे में क्या है, दिल्ली Uchch nyayalay का गठन उन्नीस सौ छियासठ में किया गया था। अरे भाई बिल्कुल किया गया था, सही है, दोनों सही है। चलिए तीसरा प्रश्न क्या, तीसरा ऑप्शन क्या है, Uchch nyayalay के न्याय न्याय क्षेत्र में एक अथवा एक से अधिक राज्य सम्मिलित हो सकते हैं। बिल्कुल हो सकते हैं भाई, बहुत सारे जो है जो High Court हैं जो कि दूसरे राज्य का भी अपनी सुनवाई करते हैं, देखते हैं, ठीक है। तो पूर्वोत्तर भारत में भी आपको मिलेंगे एक से अधिक न्यायालय की जो सुनवाई करते हैं। जैसे पूर्वोत्तर भारत में अगर हम बात करते हैं, जैसे अंडमान निकोबार तो कोलकाता न्यायालय में है ही आपका एक केंद्र शासित प्रदेश में। इसके अलावा भी आप देखें पूर्वोत्तर भारत में असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, एक ही Uchch nyayalay गुवाहाटी में स्थित है। तो आप तो जान ही रहे हैं दोस्तों कौन कौन सा है, मैं समझा दे रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा एग्जाम में। बहुत ही जो मेरे शब्द मुँह से निकला करें, समझ लीजिए कि आपके लिए वो रत्न है, वो आपको बहुत काम आएंगे दोस्तों। जैसे अगर पूछ लेगा कि कौन से न्यायालय हैं और या पूर्वोत्तर भारत का निम्न राज्यों में से High Court कहाँ पे है, तो अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करेंगे, मिजोरम, नागालैंड, असम, ये पूर्वोत्तर भारत के राज्य, एक ही न्यायालय इनका है, गुवाहाटी न्यायालय, ठीक है। असम के गुवाहाटी में जो है ये न्यायालय स्थित है, तो ये High Court सभी को डील करता रहता है, ठीक है। और इसमें से अगर हम बात करेंगे कि एक और राज्य की अगर पूर्वोत्तर भारत में बात करें तो मैंने किसकी बात की, पहले ध्यान से समझ लीजिएगा कि असम है, नागालैंड है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश, चार राज्य हैं जिनकी न्यायालय जो है असम के गुवाहाटी में आपके स्थित हैं। इसके अलावा मणिपुर एक जो है इसका न्यायालय जो है पृथक न्यायालय है आपका, यहाँ पर आपका स्टैब्लिश है। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जिनके संयुक्त न्यायालय भी हैं दोस्तों, जैसे पंजाब हरियाणा का सम्मिलित उच्च न्यायालय है चंडीगढ़ में, तो आप जानते ही होंगे। तो ऐसा नहीं है कि किसी एक राज्य का न्यायालय नहीं तो संबंधित है। मैंने अभी आपको बताया अंडमान निकोबार का जो है कोलकाता मध्य जो High Court देखता है उसे संबद्ध करके वो केंद्र शासित प्रदेश है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें दिल्ली और पुदुचेरी की भी बात करते हैं तो सॉरी दिल्ली सॉरी सॉरी पंजाब और हरियाणा की बात करते हैं तो चंडीगढ़ इसका न्यायालय है आपका, ठीक है। चलिए तो आप समझ गए होंगे। तो ये आपका क्या होगा, एक से अधिक देख सकता है, बिल्कुल करेक्ट है। चौथा कह रहा है पूर्वोत्तर राज्य असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर एक ही उच्च न्यायालय में। अरे भाई मणिपुर तो अभी मैंने आपको बताया मणिपुर नहीं है, मणिपुर में क्या है, मणिपुर के लिए पृथक है, तो बाकी अगर मणिपुर हटा के कहता तो करेक्ट हो जाता, मणिपुर है तो ये अलग हो जाएगा, ठीक है। इस नाते ये त्रुटिपूर्ण हो गया। बहुत तेज हैं आप लोग, निश्चित तौर से कुछ अच्छा करके जाएंगे आप, और यही करना ही है दोस्तों। चलिए कह रहा है अगला, फौजदारी कानून के संबंध में कौन सा कथन सही है। फौजदारी के बारे में आपको कोई एक स्टेटमेंट सही देना है तो आपको बताना होगा, ठीक है। चलिए तो आपसे कह रहा है इसमें ऐसी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिनको कानून अपराध माना जाता है, जिनको कानून अपराध माना जाता है, जैसे चोरी, दहेज के लिए प्रताड़ना व हत्या इत्यादि। क्या कह रहा है, ऐसे इसमें ऐसे क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिसमें कानूनन अपराध माना जाता है, जैसे चोरी है, दहेज है, प्रताड़ना है, प्रताड़ना या वह हत्या इत्यादि हैं। फौजदारी कानून से संबंधित कथन बिल्कुल सही है दोस्तों, ये तो सही है, फौजदारी के अंदर यही आता है, अंतर ये सब चीज़ें आती हैं। दूसरा क्या कह रहा है कि इसके अंतर्गत प्राथमिकी दर्ज होने पर पुलिस जांच करती है और अदालत में केस दर्ज करती है, सही है। इसके अंतर्गत दोषी व्यक्ति को जुर्माने या जेल या दोनों की सजा हो दी जा सकती है, बिल्कुल सही है, सही है दोस्तों। और उपयुक्त सभी, तो यानी सभी हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे गुड फॉर राइट हो जाएगा दोस्तों, सभी यहाँ पर है, सभी सही हैं। अगला है दोस्तों, न्यायपालिका के दायित्व के में निम्नलिखित में से कौन से बिंदु शामिल हैं? कौन से बिंदु आपको शामिल हैं तो बताना है आपको कि कौन से बिंदु शामिल होंगे। किसके अंतर्गत पूछा है, फिर से देखिए, न्यायपालिका के दायित्व के आ, में निम्नलिखित में से कौन से बिंदु शामिल हैं। तो न्यायपालिका का दायित्व क्या है तो बताइए, विवादों का निपटारा करना है कि नहीं है। देखिए आप पढ़ लीजिए, वीडियो को पॉज करिए, इसको पढ़िए, फिर आप जवाब दीजिएगा, मैं बता रहा हूँ यहीं पे आपको जवाब। न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा करना, बिल्कुल न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा करती है। कानून की रक्षा करना बिल्कुल सही कर, करती है। मौलिक अधिकारों का क्रियान्वयन सुनिश्चित करना बिल्कुल करती है भाई न्यायपालिका, इसी के लिए न्यायपालिका है ही, अदरवाइज कोई क्यों जाएगा न्यायपालिका में। अगला है आपका संविधान के संरक्षक का कार्य करना, बिल्कुल संविधान की रक्षा करता है। और उपयुक्त सभी, तो यानी ऑप्शन सभी वाला जो आपका है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और संविधान के संरक्षक का कार्य करना तो अनुच्छेद 32 के तहत करता है, ठीक है, अनुच्छेद 32 करो और 226 के तहत जो आपका High Court करता है। Supreme Court जो है, Supreme Court अनुच्छेद 32 और High Court अनुच्छेद 226 के तहत करता है। क्लियर? चलिए भाई, बहुत बढ़िया, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवानी कानून के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? दीवानी के बारे में पूछ रहा है आपको दोस्तों, तो दीवानी वाले स्टेटमेंट में आपको देखना है इसमें कि कौन कौन से सही हैं। पहला चलिए कह रहा है इसका संबंध व्यक्ति विशेष के अधिकारों के उल्लंघन व अवहेलना से होता है, बिल्कुल है, ये सही है। चलिए आप लोग जवाब देते रहिए, आपकी जवाब की मुझे प्रतीक्षा रहती है दोस्तों। चलिए चलिए दूसरे क्वेश्चन पे, दूसरे वाले पे आ जाते हैं। इसके अंतर्गत दायर याचिका पर अदालत राहत की व्यवस्था करती है, बिल्कुल करती है भाई, अदालत का काम ही है कि राहत की व्यवस्था दे दे। दीवानी कानून का संबंध व्यक्ति विशेष के विशेष अधिकारों के उल्लंघन उल्लंघन होने से है, जिसमें जमीनी की राय का तलाक संबंधी मामले संबंध सम्मिलित होते हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है, दीवानी कानून का संबंध व्यक्ति विशेष के, व्यक्ति विशेष के विशेष, व्यक्ति विशेष के विशेषाधिकार होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पर व्यक्ति विशेष के विशेषाधिकार, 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 ठीक है, विशेषाधिकार के उल्लंघन होने से होता है, ठीक है, विशेषाधिकार के उल्लंघन होने से होता है, जिसमें जमीनी, जिसमें जमीनी, जमीनी, इसके बाद में राय नहीं होना चाहिए यार, यहाँ पे किराया, तलाक, ये सब चीज़ें होनी चाहिए। किराए ये गलत है दोस्तों, किराए ये हो सकता, किराए व तलाक संबंधी मामले शामिल है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। और चौथा आपका है उपयुक्त सभी, तो बिल्कुल करेक्ट हो दोस्तों, ये चौथा आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Uchch nyayalay यानी High Court के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन, High Court के मामले में कौन से कथन, कौन सा कथन गलत है? High Court में आपको बताना है कौन सा कथन गलत है। यहाँ पर स्टेटमेंट चार दे रहे हैं दोस्तों, चारों में से आपको बताना है कौन से कथन आपके गलत हैं। पहला कह रहा है यह निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई कर सकते हैं। क्या कह रहा है? यह निचली, किसके, High Court के बारे में कहा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, High Court के बारे में कह रहा है यह निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अगला है यह मौलिक अधिकारों को बहाल करने के लिए रिट जारी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। यह अन्य राज्यों के क्षेत्राधिकारों में आने वाले मुकदमों का निपटारा भी कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते भाई, ये कैसे कर सकते हैं? जब High Court है, Supreme Court होता तब तो कर लेता, High Court है तो नहीं कर पाएगा ना, अपने राज्य के बारे में, अन्य राज्यों के बारे में नहीं कर पाएगा ये। अन्य राज्यों का विवाद आ जाएगा तो फिर High Court नहीं देखेगा ना, Supreme Court देख लेगा दोस्तों, तो ये गलत हो गया भैया। अगला है आपका, यह अपने अधीनस्थ अदालत का पर्यवेक्षण और नियंत्रण करते हैं, यह अपने अधीनस्थ अदालत का पर्यवेक्षण और नियंत्रण करते हैं, बिल्कुल सही है। Uchch nyayalay केवल अपने राज्य क्षेत्र के में आने वाले कार्य और मुकदमों को निपटारा कर सकता है, ये तीसरे वाले का आपका डिटेल था, ठीक है। और ये तो मैंने आपको बताया है कि अपने अधीनस्थ अदालत का पर्यवेक्षण और निरीक्षण कर सकते हैं। तो संविधान अनुच्छेद तीन सौ, दो सौ पैंतीस जो है ना दोस्तों, दो सौ पैंतीस, अनुच्छेद दो सौ पैंतीस जो आपका है, ठीक है, Uchch nyayalay को अपने राज्य क्षेत्र, राज्य क्षेत्र के भीतर अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण की विस्तृत शक्तियां प्राप्त हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का दसवां प्रश्न आपके सामने है, जवाब देने के लिए रेडी हो जाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका दसवां है, इसमें कह रहा है भारत में Uchch nyayalay के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है ये आपको बताना है। यहाँ पर निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो चलिए जवाब दीजिए। आपको क्या कह रहा है, High Court के संदर्भ में पूछा है। हाई Uchch nyayalay के न्यायाधीशों को के राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्य के राज्यपाल और Uchch nyayalay Uchch nyayalay के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद नियुक्त नियुक्त किया जाता है। क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है अनुच्छेद Uchch nyayalay के न्यायाधीश के न्यायाधीश के नहीं के नहीं को होना चाहिए सेंटेंस, तभी तो त्रुटिपूर्ण हो रहा था दोस्त। ठीक है, Uchch nyayalay के न्यायाधीश को राष्ट्रपति द्वारा हाँ, भा, राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश कामा राज्य के राज्यपाल, ठीक है, Uchch nyayalay के उच्च Uchch nyayalay के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद नियुक्त किया जाता है। बिल्कुल सही है। यह आपका अनुच्छेद जो है, अनुच्छेद 217 एक में ये बताया गया है। 217 एक में कहा गया है कि किसी भी राज्य का के, के न्यायाधीश की नियुक्ति के मामले में, ठीक है, Uchch nyayalay के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति के मामले में जो है ये बात कंडीशन कही गई है। Uchch nyayalay के न्यायाधीश को राष्ट्रपति द्वारा, यानी कि Uchch nyayalay का जो भी न्यायाधीश होगा वो क्या करेगा, राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी CJI, chief justice of India, और राज्य के राज्यपाल और Uchch nyayalay के मुख्य न्यायाधीश, यानी कि जिस न्यायालय का वो मतलब जज रहे होंगे जिस भी High Court के, उनके मुख्य न्यायाधीश को, राज्य के राज्यपाल को और सीजेआई यानी कि Supreme Court के जो चीफ जस्टिस हैं उनकी सलाह पर राष्ट्रपति महोदय उनको न्यायाधीश नियुक्त करते हैं। ये बात बिल्कुल सही है आपकी। तो पूछा कौन सा कथन सही है, तो यही बिल्कुल सही हो गया दोस्तों। अगले वाले में तो कुछ त्रुटि होगी ही होगी। Uchch nyayalay का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से Uchch nyayalay में दो वर्ष या उससे कम अवधि के लिए अतिरिक्त न्यायाधीश के आ, की नियुक्ति कर सकता है। नहीं भाई, कह रहा है Uchch nyayalay का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से Uchch nyayalay के में दो या उससे कम अवधि, दो वर्ष या उससे कम अवधि के लिए अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है। नहीं, ये गलत है आपका स्टेटमेंट, ये आपका यहाँ पर स्टेटमेंट गलत है, स्टेटमेंट ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये जान लीजिए कि अनुच्छेद 224 एक कहता है कि यदि अस्थायी रूप से Uchch nyayalay का कामकाज बढ़ गया है, ठीक है, या Uchch nyayalay का बकाया कार्य अधिक होने के कारण यदि राष्ट्रपति को यह आभास हो जाए कि कुछ समय के लिए न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की जानी चाहिए, तब राष्ट्रपति योग्य व्यक्तियों को अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में नियुक्त कर सकता है। यह सुनिश्चित कर सकता है कि उसे कार्यालय की अवधि दो वर्ष से अधिक न हो। ठीक है, यहाँ पर क्या कह रहा है, दो वर्ष या उससे कम अवधि के लिए कर सकता है। तो ये तो बात यहाँ पर स्टेटमेंट सही कह रहा है, लेकिन यहाँ पर जो बात देखनी है आपको, अनुच्छेद जो है वो 224 की बात कह रहा है, दो सौ चौबीस एक, दो सौ चौबीस एक, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ चौबीस एक ये कह रहा है Uchch nyayalay के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से, ये नहीं कर सकता, राष्ट्रपति करता है ना, तो मुख्य न्यायाधीश कहाँ करेगा, यही गलत हो गया यहाँ पर। यहाँ पर त्रुटिपूर्ण क्या हो गया, सीजेआई जो कह दिया, चूंकि देखिए सीजेआई नहीं करता है, नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति महोदय। यहाँ कह रहा है Uchch nyayalay का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से, यानी कि इसमें स्टेटमेंट कह दिया सीजेआई का, तो ये गलत हो गया इस नाते, बाकी सही था इसका। भारत का मुख्य न्यायाधीश Uchch nyayalay के किसी न्यायाधीश को किसी अन्य Uchch nyayalay में स्थानांतरित कर सकता है। भारत का मुख्य न्यायाधीश Uchch nyayalay के किसी न्यायाधीश को किसी अन्य न्यायाधीश में नियुक्त कर सकता है, नहीं भाई, ये कह रहा है, देखिए ये भी त्रुटिपूर्ण है, इसमें अनुच्छेद ट्रिपल टू है ना, अनुच्छेद ट्रिपल टू यानी दो सौ बाईस, अनुच्छेद दो सौ बाईस एक में ये बात बताई गई है कि राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श के बाद किसी न्यायाधीश को एक Uchch nyayalay से किसी अन्य Uchch nyayalay में स्थानांतरित कर सकता है। जहां पर बात बार बार आ रही है कि जो भी करेगा वो कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा, सीजेआई उसको राय देगा तब वो करेगा। ठीक है, सीजेआई राय, राय देगा, और राज्यों के संदर्भ में अगर बात करेंगे तो राज्यपाल दे देंगे और उस High Court के मुख्य न्यायाधीश दे देंगे जब Supreme Court में किसी को न्यायाधीश बनाना होगा। और अगर इस तरह का वाद नहीं है तो न्यायाधीश जो है उनको राय देंगे मुख्य न्यायाधीश, और राष्ट्रपति, राष्ट्रपति महोदय ही करेंगे, यहाँ सीजेआई कुछ नहीं करता है। चौथा है आपको, Uchch nyayalay के न्यायाधीश को केवल भारत का मुख्य न्यायाधीश हटा सकता है। नहीं भाई, गलत है ये तो, फिर महाभियोग की प्रक्रिया उनके ऊपर लागू होती है। ये ऐसे सिद्ध कदाचार वगैरह की स्थिति में, अपंगता मतलब की स्थिति में ही हो सकता है। ये भी स्टेटमेंट गलत इस नाते हो गया। चलिए अब ग्यारहवां क्वेश्चन है, जिस न्यायाधीश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से जिला, सॉरी सॉरी दोस्तों, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, जिला न्यायाधीश है, मैंने जिस पढ़ दिया, ठीक है। जिला न्यायाधीश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, बताइए। ये कहाँ है जिला न्यायाधीश के बारे में कौन सा स्टेटमेंट आपको सही देना है, तो आपको बताना होगा कि कौन सा स्टेटमेंट सही है इसमें। तो जिला न्यायाधीश के बारे में आप देखेंगे, चलिए पढ़िए क्वेश्चंस को। चार स्टेटमेंट इसमें दिए होंगे आपको। चलिए चार पहला स्टेटमेंट है, उसे केवल दीवानी मामलों में मूल और अपील, अपीलीय क्षेत्राधिकार प्राप्त है। मूल और क्षेत्रीय अपीलीय क्षेत्राधिकार प्राप्त है, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है, केवल फौजदारी में है प्राप्त है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है दीवानी में ही प्राप्त है, तो जबकि केवल दीवानी कह रहा है ना, केवल दीवानी नहीं जबकि फौजदारी में भी प्राप्त है, ठीक है, दीवानी और फौजदारी दोनों होता, फौजदारी तो सही हो जाता है। यानी कि कौन सा कथन सत्य है, पहला नहीं सत्य हो गया। और दूसरा कह रहा है इसके पास क्या कह रहा है दूसरा, कह रहा है उसके पास जिले के सभी अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण की शक्ति नहीं होती है। होती है, उसके पास निरीक्षण की शक्ति होती है, निरीक्षण की शक्ति जो है। चलिए दोस्तों, तो आगे का क्रम यही है कि उसके पास जिले के सभी अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण, सभी अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण की जो है शक्ति नहीं होती, जबकि होती है दोस्तों, यहाँ नहीं नहीं है, इस नाते यह भी गलत हो जाएगा आपका। अगला कह रहा है यदि अपीली अपील नहीं की गई हो, यदि अपील नहीं की गई तो उसके पास उसके द्वारा दिए गए मृत्युदंड हेतु Uchch nyayalay में अनुमोदन की आवश्यकता नहीं होती है। अरे नहीं भाई, देखिए, चाहे अगर जिला न्यायाधीश ने किसी को मृत्युदंड दे दिया है, ठीक है, तो उस स्थिति में क्या होगा कि जिला न्यायाधीश का जो मृत्युदंड दिया गया है, चाहे वो व्यक्ति अपील करने High Court जाए या ना जाए, लेकिन उसका अनुमोदन High Court ही करेगा, तभी वो पुष्टि हो जाएगी, वो मृत्युदंड दे सकते हैं, लेकिन उसकी पुष्टि High Court करेगा तभी ही हो सकता है दोस्तों, चाहे वो जाए अपील करने या ना जाए। अब यहाँ पे कह रहा है कि आवश्यकता नहीं होती, जो कि ये इसके लिए भी गलत होता है, गलत हो जाएगा। और फिर इसके अलावा क्या है, जिला न्यायाधीश जिले का सबसे बड़ा न्याय का अधिकारी होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, जिले का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। और एक बात यह भी जान लीजिए कि जो दीवा जिला न्यायाधीश जो होते हैं वो दीवानी मामलों को भी सुनते हैं और फौजदारी मामलों को, जो कि प्रश्न वाले पहले वाले ऑप्शन में आपको था। लेकिन जब जिले जो दीवानी मामलों को जिला न्यायाधीश महोदय देखते हैं तो उन्हें जिला न्यायाधीश कहा जाता है। कौन से? दीवानी मामलों को जब देखेंगे तो उन्हें क्या कहा जाएगा? जिला जज कहा जाएगा, जिला न्यायाधीश, जिला न्यायाधीश, न्याया सॉरी यहाँ पर न्याया न्यायाधीश, जिला न्यायाधीश कहलाएगा, ठीक है, क्या कहलाएगा? जिला न्यायाधीश, कहा गया, ठीक है, जिला न्यायाधीश कहलाएगा। और अगर इसकी स्थिति ये जिला न्यायाधीश कहलाएगा, और लेकिन जब फौजदारी के मामलों को देखेगा तो उसे सत्र न्यायाधीश कहा जाएगा। क्या कहलाएगा? जब फौजदारी देखेगा, फौजदारी, तो उसे सत्र न्यायाधीश कहलाएगा। सत्र पूछता है एग्जाम में, न्यायाधीश, ठीक है, सत्र न्यायाधीश वो कहलाएगा। कब? जब फौजदारी देखेगा। और जब दीवानी देखेगा, दीवानी देखेगा तो क्या कहलाएगा उसको? जिला न्यायाधीश। तो जिला न्यायाधीश कब? दीवानी में जिला न्यायाधीश कहलाते हैं और फौजदारी में सत्र न्यायाधीश कहलाते हैं। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। पहला चौथा इसमें से सही था दोस्तों, बाकी सब गलत थे। बारह नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? कौन सा गलत कथन गलत है? लोक अदालत न केवल न्यायालयों में लंबित मामलों को देखती है बल्कि उन विवादों का भी निपटारा करती है जो न्यायालय में नहीं पहुंचे हैं। तो क्या कह रहा है? लोक अदालत न केवल न्यायालयों में लंबित मामलों को ही देखती है, ठीक है, न केवल लंबित मामलों को देखती है बल्कि उन विवादों को भी निपटारा करती है जो न्यायालय में नहीं पहुंचे हैं। जी हाँ, लोक अदालत का काम यही है कि अदालत के बोझ को हल्का करना, ठीक है, लोक अदालतें इसी नाते इस्टेब्लिश की जाती हैं। और लोक अदालतों का जो, को जो है संवैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सतासी, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी को जो है पारित किया गया था, ठीक।
और यह अधिनियम जो है लोक अदालतों को आयोजन और इसके कार्यों संबंधी जो है बहुत सारी बातें प्रावधान किए गए हैं। ठीक, तो ये बात जानिए कि कब की गई है। विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत लोक अदालतों के संदर्भ में वैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। ठीक है, तो आपका पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, निपटा सकती है तो सही हो जाएगा, निपटा न्यायालयों में नहीं पहुंचते हैं, ठीक है, सही है, पहला वाला स्टेटमेंट सही आपका है। ठीक है, दूसरा क्या कह रहा है इसमें, दूसरा इसमें स्टेट स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कौन सा गलत है यहाँ पे पूछा है, तो ये तो सही कह रहा है आपका। दूसरा आपका है यहाँ पे, दूसरा आपका है यहाँ पे कि लोक अदालत के में केवल अध्यक्ष के रूप में एक Uchch nyayalay के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश तथा सदस्यों के रूप में एक वकील एवं एक सामाजिक कार्यकर्ता ही होते हैं। लोक अदालत में नहीं भाई, इतना नहीं कम होता है, ये व्यवस्था नहीं है लोक अदालत में, ये व्यवस्था नहीं है। ठीक है कि जो है आपका, और लोक अदालत के लिए साधारणतः जो व्यवस्था की गई है, एक लोक अदालत में अध्यक्ष के रूप में एक न्यायिक अधिकारी तथा एक वकील एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में होते हैं। तो तीन चीज़ें इसमें बताई गई हैं, क्या-क्या बताई गई हैं आपको फिर से एक बार ध्यान दे दीजिए बच्चों कि लोक अदालत में क्या होता है, एक अध्यक्ष होते हैं, अध्यक्ष होते हैं लोक अदालत में एक अध्यक्ष होते हैं, एक न्यायिक अधिकारी होता है, एक न्यायिक न्यायिक अधिकारी होता है, और दूसरा एक वकील होता है, वकील, एक वकील होता है। ठीक है, एक वकील होता है, और सामाजिक कार्यकर्ता कार्यकर्ता सदस्यों के रूप में होते हैं। ठीक है, सामाजिक कार्यकर्ता इसके अलावा होते हैं सामाजिक कार्यकर्ता। अब किसी क्षेत्र के लिए आयोजित प्रत्येक लोक अदालत में उतनी संख्या से सेवारत अन्य सेवानिवृत्त न्यायाधीश, न्याय न्यायिक अधिकारी तथा उसके लिए अन्य व्यक्ति शामिल होंगे। ठीक है, ये व्यवस्था की गई है। आ, जि, जि, जितनी की लोक अदालत का आयोजन करने तथा एजेंसी निर्दे-, निर्दिष्ट करे। ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं, यानी सीमा नहीं की गई, औसतन इतना किया जाता है, लेकिन यह दोस्तों सीमा निर्धारित नहीं की गई, जितनी ज़रूरत होगी उतना होगा, तो यहाँ पर सीमित कर दे रहा था तो इस नाते ये गलत हो जाएगा आपका। ठीक है, अगला देखिए, चौथा क्या, तीसरा क्या कह रहा है, लोक अदालत द्वारा दिए गए फैसले को किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। ठीक है, किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, लोक अदालतों को किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, ये बात सही है दोस्तों। लोक अदालत न्यायालय में लंबित मामलों को नहीं बल्कि उस मामले को निपटारा कर सकते हैं जो कि, आ, जो कि न्यायालय में आया ही नहीं है। ठीक है, ये बात आपके लिए इम्पोर्टेंट है। फिर इसके अलावा लोक अदालत निर्णय सिविल कोर्ट के हुक्म, हुक्म, हुक्माने यानी निर्देश जो दिया जाता है अथवा किसी भी अन्य अदालत के किसी भी आदेश की तरह ही कार्य करते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग। लोक अदालतों द्वारा दिए गए फैसले अंतिम तथा सभी पक्षों को बाध्यकारी होते हैं, ये बात दिमाग में अपने रख लीजिए। लोक अदालतें अदालतों का बोझ हल्का करने के लिए होती हैं, इस नाते वो फिर न्यायालय में आप नहीं जा सकते उसके खिलाफ, उसके अपील इसी नाते ही किया जाता है कि न्यायालय को अपीली न्यायालय को इसी लोक अदालतों का व्यवस्था इसी नाते किया गया है कि अदालत का बोझ हल्का हो जाए, ठीक है, ये व्यवस्था की गई थी। लोक अदालतों के फैसले के विरुद्ध किसी भी कोई न्यायालय में नहीं अपील की जा सकती है, तो ये चीज़ आपकी हो गई है, ठीक है। और लोक अदालतों के बारे में, और इसके अलावा फिर आपका क्या है, आपका क्वेश्चन आगे है, लोक अदालतों द्वारा दिए गए फैसले को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, नहीं दी जा सकती। पांचवा क्या है, लोक अदालतों को वैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी पारित किया गया। अभी मैंने आपको डिटेल बताई थी, तो ये भी सही है, ये भी सही आपका है। तो स्टेटमेंट आपका कौन सा गलत था इसमें से, केवल दूसरा स्टेटमेंट गलत था, बाकी सभी स्टेटमेंट आपके सही थे दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले थर्टी नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। आपको निम्नलिखित में से कौन लोक अदालतों को आयोजित कर सकते हैं? लोक अदालतों को कौन आयोजित कर सकता है? ऑप्शन आप देख लीजिए कि सर्वोच्च न्यायालय के वैधानिक सेवा सेवा समितियां, सेवा समिति कर सकती है। दूसरा कह रहा है Uchch nyayalay के वैधानिक सेवा समिति, Uchch nyayalay के सर्वोच्च न्यायालय के वैधानिक सेवा समिति कह रहा है, फिर Uchch nyayalay के वैधानिक सेवा समिति कह रहा है, दोनों करेक्ट है, बिल्कुल सही कर सकते हैं। राज्य वैधानिक सेवा आयोग के सेवा प्राधिकरण ये भी कर सकता है, तालुका वैधानिक सेवा समिति ये भी कर सकता है, उपयुक्त सभी दोस्तों। यहाँ पर इसका ऑप्शन बिल्कुल होगा, सभी लोक अदालतों का आयोजन करते हैं, सभी कर सकते हैं दोस्तों, और करते भी हैं सभी लोग। High Court भी करता है, Supreme Court भी करता है, राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण भी करता है, तालुका वैधानिक सेवाएँ समितियाँ भी करती हैं, सभी लोक अदालतों का निर्माण करती हैं। लोक अदालतों का काम यही था कि न्यायपालिका के काम को हल्का किया जाए और उसके दिए गए निर्णय को कभी फिर किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, High Court के न्यायिक क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा कथन सुमेलित नहीं है। चलिए बताइए। पहला कह रहा है गोवा न्यायालय क्षेत्र मुंबई Uchch nyayalay के अंतर्गत आता है, बिल्कुल सही है। अरुणाचल प्रदेश न्यायिक क्षेत्र गुवाहाटी Uchch nyayalay के अंतर्गत आता है, बिल्कुल अभी मैंने आपको चार राज्यों के बारे में बताया था। चलिए कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए फटाफट, कौन कौन से राज्य हैं वो आप लोग के, वो राज्य आप बताइएगा हमको कि कौन कौन से राज्य हैं। असम आपका एक राज्य था, चलिए बता दीजिए फटाफट। असम है, नागालैंड, मिजोरम है, उसके अलावा अरुणाचल प्रदेश है। असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, ये चार राज्य थे। तो यहाँ पर कह रहा है बिल्कुल सही है। पुदुचेरी न्यायालय क्षेत्र मद्रास Uchch nyayalay के अंतर्गत आता है, बिल्कुल ये भी सही है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह न्यायिक तमिलनाडु, अभी मैंने बताया था आपको, ये आता है कलकत्ता, कलकत्ता में आता है, ये गलत हो गया यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सिविल न्यायालय के उदाहरण हैं? सिविल न्यायालय के उदाहरण बताना है आपको। मुंसिफ न्यायालय क्या ये सही है? फिर न्याय पंचायत ये क्या सही है? पंचायत अदालत क्या ये सही है? कौन से आपको आएंगे तो आपको बताना होगा कि कौन सा आपका आ रहा है। तो ये देख लीजिए, मुंसिफ न्यायालय और न्याय पंचायत ये दोनों आपके आएंगे, ये आपके सिविल न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। पंचायतें जो देती हैं, मुंसिफ न्यायालय जो देते हैं, ये दोनों आपके सिविल न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर का, जिला न्यायाधीश के संबंध में लिखित में से कौन से कथन सही हैं? पहला कह रहा है इस संबंध में, इस संबंध में सॉरी इस पद के लिए अर्हता की एक शर्त है कि उस व्यक्ति को कम से कम सात वर्ष का अधिवक्ता का अनुभव हो। तो ये बिल्कुल सही है दोस्तों, ये जिला न्यायाधीश के लिए कंडीशन रखी गई है कि उसे सात वर्ष का अधिवक्ता का अनुभव होना चाहिए, ठीक है। दूसरा है इसकी नियुक्ति राज्य के मुख्य न्यायाधीश द्वारा होती है। भाई नहीं, देखिए मैंने कहा ना किसी भी न्यायाधीश की नियुक्ति अगर राज्य में हो रही है तो क्या कौन करेगा? मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो हो रही है जिले, यहाँ पर क्या कह रहा है किसी राज्य के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति द्वारा होती है। क्या कह रहा है किसकी, जिसकी नियुक्ति जिला न्यायाधीश के बारे में कह रहा है, जिला न्यायाधीश से संबंधित स्टेटमेंट देना है, तो ये ध्यान रखिएगा जिला न्यायाधीश के बारे में। इसकी नियुक्ति राज्य के मुख्य न्यायाधीश नहीं भाई, राज्यपाल करेंगे, राज्यपाल राज्यपाल करेंगे राज्यों में, और केंद्र का अगर होगा ये जिला स्तर का है, यानी High Court और Supreme Court के जो न्यायाधीशों की नियुक्ति करेंगे वो राष्ट्रपति महोदय करेंगे, ठीक है, इन लोगों से राय लेकर के करेंगे, ठीक है। और अगर जिले में न्यायाधीश की नियुक्ति करनी है तो राज्यपाल करेंगे, ठीक है, High Court के न्यायाधीश से परामर्श के उपरांत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मतलब अगला स्टेटमेंट है तीसरा, इसकी नियुक्ति के लिए राज्य Uchch nyayalay के कम से कम पाँच न्यायाधीशों द्वारा सिफारिश की जानी चाहिए। नहीं भाई, न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित नहीं की गई, यहाँ पाँच जो निर्धारित कर दिया गया ये गलत है आपका। उपयुक्त तो सभी कह रहा है तो ये नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा इसमें संबंधित कौन सा कथन सही है, तो सही आपका पहला हो जाएगा। आप कह रहे हैं मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल, ये तो गलत हो गया दोस्तों, यहाँ पर मैंने टिक कर दिया था करेक्ट का, पहला ही केवल सही है, ठीक है। चलिए अगला, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है ये आपको बताना है स्टेटमेंट, इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है। कह रहा है जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल करता है, जी हाँ करता है, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल करता है। फिर क्या कह रहा है, जिला न्यायाधीश के स्थानांतरण या निलंबन करने का अधिकार Uchch nyayalay के पास है। जिला न्यायाधीश के स्थानांतरण और निलंबन करने का अधिकार High Court के पास है, बिल्कुल सही है ये। जिला न्यायाधीश न्यायिक प्रशासनिक दोनों कार्यों का प्रयोग करता है, बिल्कुल करता है, न्यायिक प्रशासनिक कार्यों का करता है, उपयुक्त सभी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, बिल्कुल आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय संविधान के किस प्रकार की न्यायिक व्यवस्था की स्थापना की गई है? अरे सॉरी, क्या कह रहा है, हाँ, भारतीय संविधान में किस प्रकार की न्यायिक व्यवस्था की स्थापना की गई है? आपका कह रहा है पहला एकीकृत न्यायिक व्यवस्था का, दोहरी न्यायपालिका का, उपरोक्त दोनों का, उनमें से कोई नहीं। भारतीय संविधान किस प्रकार की न्यायिक व्यवस्था की स्थापना की गई है? एकीकृत है भाई, Supreme Court एक ही है ना आपका, तो Supreme Court एकीकृत न्यायालय की व्यवस्था की गई है। भारतीय संविधान एकीकृत न्यायालय की व्यवस्था की गई, ठीक है। न्यायपालिका भारतीय संविधान के पिरामिड की संरचना के जैसा है। तो देखिए यही बात थोड़ा ध्यान रखना आपको, क्या ये पिरामिड की संरचना, यहाँ पर Supreme Court यहाँ पर है, फिर इसके बाद में हर राज्य के जिस राज्य के हैं आप वहाँ के High Court आएंगे, फिर जिला न्यायाधीश आएंगे और तमाम सारे ऐसे आते रहते हैं। तो शीर्ष पर है एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, ये करेक्ट आपका हो जाएगा, बाकी नहीं, दोहरी नहीं है, दोनों नहीं है, नहीं है, ठीक है। यानी कि Supreme Court से हारने के बाद आप कहीं नहीं जा सकते, केवल राष्ट्रपति महोदय के पास अपनी गुहार लगा सकते हैं किसी बात को लेकर के, ठीक है। चलिए अगला है पीआईएल के वास्तविक उद्देश्य क्या हैं? पीआईएल के वास्तविक उद्देश्य क्या हैं? पहला कह रहा है विधि के शासन का समर्थन करना। हाँ भाई, ये पीआईएल का उद्देश्य है, विधि के शासन का समर्थन करता है ये। दूसरा कह रहा है समाज, समाज के समाज के सामाजिक और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को की न्याय तक प्रभावी पहुंच को सुगम बनाना, ठीक है, ये भी बिल्कुल है, सही है, ये पीआईएल का काम है। ये मौलिक अधिकारों की अर्थपूर्ण अनुमति, ठीक है, न्याय मौलिक अधिकारों की अर्थपूर्ण अनुमति, ये भी बिल्कुल है। उपयुक्त सभी, तो यहाँ पर सभी हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये आप तो समझ में आ गया होगा। पब्लिक इंटरेस्ट इंटीगेशन, ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट पीआईएल, ठीक है, पब्लिक इन इंटरेस्ट, ठीक है, इंटरेस्ट इंटीग्रेशन, ये इसको पीआईएल का फुल फॉर्म आपका मिलेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला है आपका बीसवां और लास्ट क्वेश्चन आज का है दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोगों को मज़ा आया होगा सेशन करने में। चलिए देखते हैं, अमेरिका और भारतीय सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय के बीच शक्तियों की तुलना के संबंध में क्या सत्य नहीं है, क्या सत्य नहीं है आपको ये बताना है आपको, ठीक है। कह रहा है मूल क्षेत्राधिकार का दायरा अमेरिका में व्यापक है, जहां इसमें न केवल संगीन मामले हैं बल्कि नौसैनिक बलों, समुद्री गतिविधियों, राजदूतों आदि से संबंधित मामले भी आते हैं। तो ये आपका स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कौन सा सत्य नहीं है, ये आते हैं, तो बिल्कुल पहला सही हो जाएगा आपका। कौन से मामले नहीं आते हैं ये आपको बताना है, कौन सा सत्य नहीं है, तो ये आते हैं तो ये सत्य हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कि चलिए इसको ऊपर कर लेते हैं। दूसरा कह रहा है आपका, भारत का सर्वोच्च न्यायालय किसी भी न्यायालय या न्यायाधिकरण के किसी भी निर्णय के विरुद्ध आपात स्थिति को छोड़कर अपील करने के लिए विशेष अनुमति प्रदान कर सकता है, जबकि अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के पास ऐसा कोई पूर्ण शक्ति नहीं है। तो ये आपका स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। तीसरा आपका स्टेटमेंट जो दे रहा है वो स्टेटमेंट क्या कह रहा है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में तीनों मामले आते हैं, ठीक है, संवैधानिक, आपराधिक, दीवानी सर्वोच्च न्यायालय के, जबकि अमेरिका में सर्वोच्च न्यायालय के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं है। ये क्या कह रहा है, ऐसी कोई शक्ति नहीं है। तो अमेरिका में संवैधानिक मामलों के लिए अपीलीय क्षेत्राधिकार का प्रावधान है, ठीक है, अपीली क्षेत्राधिकार का प्रावधान, और कह रहा है कि नहीं आते हैं अपीली क्षेत्राधिकार, तो यानी कि ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। कौन सा स्टेटमेंट सत्य नहीं है, ये है अमेरिका में संवैधानिक मामलों के लिए अपीली क्षेत्राधिकार का प्रावधान किया गया है। और क्या कह रहा है इसमें, अमेरिका में सर्वोच्च न्यायालय के पास ऐसा कोई शक्ति नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है, उसके पास भी अपीलीय क्षेत्राधिकार सम्मिलित है। अमेरिका में संवैधानिक मामलों में किसी के लिए अपीली क्षेत्राधिकार का प्रावधान किया गया है। ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गया है। ये चौथा क्या कह रहा है दोस्तों कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार है, जबकि अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं है, ठीक है। तो ये आ, आपका क्या है, सत्य स्टेटमेंट है, ठीक है, यह भी सत्य स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यही आपका गलत हो गया था दोस्तों, तीसरा वाला, बाकी सब सही थे। तो इस तरह से दोस्तों आज हम लोगों ने सेशन किया और ट्वेंटी क्वेश्चंस का मैंने प्रयास किया कि आपको मैं बेहतर तरीके से समझा पाऊँ। आशा करता हूँ कि दोस्तों आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी और निश्चित तौर से ये आपके लिए उपयोगी सिद्ध होंगी और एग्ज़ाम में आपको इससे काफ़ी लाभ होने वाला है। तो दोस्तों फिर इसी तरह से आप मेहनत करते रहिए। आ, मिलते हैं तब नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए दोस्तों, खूब अच्छे से रिवीजन करिए, क्वेश्चंस को देखते रहिए, ठीक है। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।